नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं महाभाग्य और मैं हूं आपके साथ शैलेंद्र पांडे। ऐसा हम जानते भी हैं और मानते भी हैं कि ये सृष्टि भगवान शिव की कृपा से संचालित हो रही है। भगवान शिव की कृपा से जीवन और मरण का निर्धारण होता है और भगवान शिव की कृपा से जीवन में आनंद और दुख की अनुभूति भी होती है। भगवान शिव के ऐसे प्रतीक हैं जिनका अर्थ बड़ा गहरा है। भगवान शिव के पास त्रिशूल भी है, त्रिपुंड भी है, रुद्राक्ष भी है, डमरू भी है। ऐसी तमाम चीजें भगवान शिव के साथ जुड़ी हुई हैं जिनके गहरे मायने हैं, जिनका गहरा अर्थ है। आज भगवान शिव के इन्हीं प्रतीकों को समझने की कोशिश करेंगे और ये बताएंगे आपको कि भगवान शिव के जो प्रतीक हैं उनका अर्थ क्या है। महाभाग्य में क्या खास है, चलिए जानते हैं। महाभाग्य में आज बात करेंगे भगवान शिव के पांच प्रतीकों की, कि ये प्रतीक कौन से हैं और इन प्रतीकों का महत्व क्या है। भगवान शिव के प्रतीकों से किस तरह के लाभ मिलते हैं जीवन में। तो आज अपने कार्यक्रम में हम बात करेंगे भगवान शिव के पांच प्रतीकों की और उनके अर्थ की। लेकिन सबसे पहले आज का मंत्र। आज का मंत्र है ओम उमा महेश्वराभ्याम नमः। ओम उमा महेश्वराभ्याम नमः। अगर विवाह हो चुका है और वैवाहिक जीवन में दिक्कतें आ रही हैं, खासतौर से अगर आप महिला हैं, अगर आप बालिका हैं और आपकी शादी हो चुकी है, बावजूद इसके आपके वैवाहिक जीवन में दिक्कत आ रही है, तो रोज सवेरे भगवान शिव और मां पार्वती के सामने इस मंत्र का जप करना चाहिए। इस मंत्र का जप किया जाएगा भगवान शिव और मां पार्वती के सामने बैठ करके रुद्राक्ष की माला से। नित्य प्रातः अगर आप ये मंत्र जपें तो आपके वैवाहिक जीवन में आ रही मुश्किलें दूर हो जाएंगी। भगवान शिव के जो पांच प्रतीक हैं वो जीवन के पांच हिस्सों की अलग-अलग व्याख्या करते हैं या जीवन के पांच चीजों के बारे में बताते हैं। सबसे पहली जो चीज भगवान शिव के साथ जोड़ी जाती है उसे कहते हैं रुद्राक्ष। क्या होता है रुद्राक्ष और इसका महत्व क्या है, इसका आशय क्या है? रुद्राक्ष का अर्थ होता है रुद्र का अक्ष। अक्ष माने नेत्र। रुद्राक्ष ऐसा माना जाता है कि रुद्राक्ष की उत्पत्ति भगवान शिव के अश्रुओं से, उनके आंसुओं से हुई है या भगवान शिव के नेत्रों से हुई है, इसीलिए इसे रुद्राक्ष कहते हैं।
प्राचीन काल से ही रुद्राक्ष का इस्तेमाल किया जाता है आभूषण के रूप में, सुरक्षा के रूप में और ग्रह शांति के लिए और आध्यात्मिक लाभ के लिए रुद्राक्ष का प्रयोग प्राचीन काल से किया जा रहा है। कुल मिलाकर के मुख्य रूप से सत्रह प्रकार के रुद्राक्ष पाए जाते हैं, लेकिन जो बारह तरह के रुद्राक्ष होते हैं या बारह मुखी रुद्राक्ष होते हैं, ये विशेष रूप से प्रयोग में आते हैं। अगर रुद्राक्ष पहनने की बात की जाए तो रुद्राक्ष कलाई पर पहन सकते हैं, कंठ पर पहन सकते हैं और अपने हृदय तक एक माला बनवा कर भी रुद्राक्ष को धारण कर सकते हैं। इसे कंठ प्रदेश तक धारण करना सर्वोत्तम होता है, यानी अपने कंठ में अगर आप रुद्राक्ष पहने तो उसके फायदे, उसके प्रभाव आपको ज्यादा बेहतर प्राप्त होंगे। कलाई में अगर आपको रुद्राक्ष पहनना है तो बारह दाने, अगर कंठ में पहनना है तो छत्तीस दाने और अगर हृदय पर पहनना है तो एक सौ आठ दाने रुद्राक्ष के आपको पहनने चाहिए। आप चाहें तो एक दाना रुद्राक्ष भी पहन सकते हैं, लेकिन ये एक दाना इतना लंबा होना चाहिए कि ये आपके हृदय तक पहुंचे, ये आपके हृदय को स्पर्श करे। और जब भी आप एक दाना रुद्राक्ष पहनते हैं, इसे काले धागे की बजाय लाल धागे में पहनना ज्यादा बेहतर होगा। रुद्राक्ष को कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी को या किसी भी सोमवार को धारण कर सकते हैं। कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी को या सोमवार के दिन आप इसे पहन सकते हैं। फाल्गुन कृष्ण चतुर्दशी यानी शिवरात्रि के दिन इसको धारण करना सबसे ज्यादा उत्तम होता है। अगर आप रुद्राक्ष शिवरात्रि के दिन पहनते हैं तो इसके परिणाम, इसके प्रभाव आपके जीवन पर ज्यादा बेहतर आते हैं। रुद्राक्ष धारण करने के पहले उसे शिवलिंग से स्पर्श करा लें, उसके बाद पहने। और अगर माला पहनना चाहते हैं रुद्राक्ष की तो पहले उस माला पर भगवान शिव के मंत्र का जप कर लें, नमः शिवाय। इस मंत्र का जप रुद्राक्ष की माला पर कर लें और उसके बाद इस रुद्राक्ष की माला को आप अपने गले में पहन सकते हैं। जो लोग भी रुद्राक्ष धारण करते हैं उन्हें सात्विक रहना चाहिए और अपने आचरण को शुद्ध रखना चाहिए। आप रुद्राक्ष अगर पहनते हैं तो सात्विक रहिए, प्याज, लहसुन, मांस, मदिरा आदि का प्रयोग मत कीजिए और अपने व्यवहार को भी शुद्ध रखिए, यानी अपशब्द मत बोलिए, गाली गलौच मत कीजिए, झगड़ा लड़ाई मत कीजिए। अपने आचरण को अगर आप शुद्ध रखें और अपने व्यवहार को बेहतर रखें तभी रुद्राक्ष का फायदा मिलेगा। अगर आपका आचरण शुद्ध नहीं है, सात्विक नहीं है, आपका व्यवहार बेहतर नहीं है, तो रुद्राक्ष पहनने से आपको लाभ की प्राप्ति नहीं होगी।
तो रुद्राक्ष बेसिकली भगवान शिव की कृपा प्राप्त करने के लिए पहना जाता है और जब आप अपने गले में रुद्राक्ष पहनते हैं तो ऐसा माना जाता है कि भगवान शिव का प्रतीक आपके पास है और आपसे ये उम्मीद की जाती है कि आप जीवन में सात्विक रहेंगे। अगर आप सात्विक रहेंगे तो रुद्राक्ष पहनने का पूरा पूरा फायदा आपको प्राप्त होगा। दूसरी चीज की बात करते हैं, भगवान शिव के दूसरे प्रतीक की बात करते हैं, वो है डमरू। डमरू का मामला क्या है? भगवान शिव डमरू बजाते हैं ऐसा मानते हैं ना, क्यों? भगवान शिव ही नृत्य और संगीत के प्रवर्तक हैं। भगवान शिव ही नृत्य और संगीत के अधिष्ठाता हैं और आप देखें कि नटराज स्वरूप में भगवान शिव विशेष प्रकार से नृत्य भी करते हैं। शिव जी के डमरू में न केवल सातों सुर हैं बल्कि डमरू के अंदर वर्णमाला भी है। भगवान शिव ने अपने डमरू को बजा करके महर्षि पाणिनि को शब्दों का, वर्णों का ज्ञान भी दिया था। यानी सातों सुरों के रचयिता भी शिव हैं और जो शब्द है, जो अक्षर हैं, जो वर्णमाला है, इसके भी देने वाले भगवान शिव ही हैं। शिव जी का डमरू बजाना आनंद और मंगल का द्योतक है। भगवान शिव का डमरू बजाने का मतलब है कि चारों तरफ आनंद है, चारों तरफ शुभता है, चारों तरफ पॉजिटिविटी है। आनंद और मंगल का द्योतक है भगवान शिव का डमरू बजाना। भगवान शिव डमरू बजाकर खुश भी होते हैं और डमरू सुनकर भी खुश होते हैं। अगर आप उनकी पूजा में डमरू बजा बजाकर उनकी स्तुति करते हैं या डमरू बजाकर उनकी पूजा करते हैं तो ऐसा करने से भगवान शिव प्रसन्न होते हैं। रोज अगर घर में शिव स्तुति की जाए, डमरू बजा करके भगवान शिव की पूजा की जाए डमरू बजा करके, तो घर में कभी अमंगल नहीं होता। आप भगवान शिव का कीर्तन कर रहे हैं, आप भगवान शिव का भजन कर रहे हैं, आप भगवान शिव की आरती कर रहे हैं, ऐसे समय में अगर आप डमरू बजा करके भगवान शिव का पूजन करते हैं तो आपके घर में अमंगल नहीं होता, आपके घर में निगेटिविटी नहीं आती। अब जानते हैं भगवान शिव के तीसरे प्रतीक के बारे में, जो भगवान शिव के हाथों में रहता है उसे कहते हैं त्रिशूल। त्रिशूल किस बात की सूचना देता है और भगवान शिव से इस त्रिशूल का संबंध क्या है?
देखिए, दुनिया की कोई भी शक्ति हो, दैहिक हो, दैविक हो या भौतिक हो, कितनी भी शक्तिशाली चीज हो, भगवान शिव के त्रिशूल के आगे नहीं टिक सकती। शिव का त्रिशूल हर व्यक्ति को उसके कर्म के अनुसार दंड देता है और हर व्यक्ति की रक्षा भी करता है। यानी जो दुष्ट हैं उनको दंड मिलेगा और जो सात्विक हैं, पुण्यात्मा हैं, शिव के त्रिशूल से उनकी रक्षा होगी। घर में अगर सुख समृद्धि चाहते हैं तो मुख्य द्वार के ऊपर जो चौखट बनी हुई है उसके ठीक ऊपर बीचों बीच में त्रिशूल की आकृति लगानी चाहिए। त्रिशूल की आकृति लगाना आपके लिए बेहतर होगा। बहुत सारे लोग त्रिशूल का लॉकेट बनवा करके गले में पहनते हैं, त्रिशूल आकृति धारण करते हैं, लेकिन मैं बता दूं कि त्रिशूल आकृति तभी धारण कीजिए जब आपका मन, वचन और कर्म पर पूर्ण नियंत्रण हो। मन, वचन और कर्म पर अगर पूर्ण नियंत्रण है तभी त्रिशूल धारण करना आपके लिए बेहतर होगा। ऐसा नहीं है कि आप असात्विक आदमी हैं, झूठ बोलते हैं, गलत काम करते हैं और गले में त्रिशूल पहनकर आप घूमते रहेंगे, ऐसा मत कीजिएगा। मन, वचन और कर्म पर जब पूर्ण नियंत्रण होगा तभी त्रिशूल पहनने से, तभी त्रिशूल धारण करने से आपको लाभ होगा। अब जानते हैं भगवान शिव के तिलक के बारे में। भगवान शिव का जो तिलक है उसे त्रिपुंड कहते हैं। माथे पर लगाया जाता है, तीन सीधी लकीरें होती हैं, इनको त्रिपुंड कहा जाता है। सतोगुण, रजोगुण और तमोगुण। सतगुण, रजगुण और तमगुण जो तीनों गुण होते हैं, इनको नियंत्रित करने की वजह से भगवान शिव त्रिपुंड का तिलक लगाते हैं। सतोगुण, रजोगुण और तमोगुण से ऊपर हैं और उसके कंट्रोलर हैं, इसलिए भगवान शिव अपने मस्तक पर त्रिपुंड लगाते हैं। ये त्रिपुंड सफेद चंदन का होता है। चंदन को यहां पर लगाने की एक विशेष महिमा है, एक विशेष फायदा है, इसीलिए त्रिपुंड भगवान शिव भी लगाते हैं। और जो व्यक्ति भगवान शिव का भक्त होता है वो लोग भी त्रिपुंड लगाते हैं। ऐसे लोग भी त्रिपुंड का प्रयोग कर सकते हैं। त्रिपुंड के बीच में लाल रंग का बिंदु भी लोग लगाते हैं, लेकिन त्रिपुंड के बीच में लाल रंग का जो बिंदु है ये विशेष दशाओं में ही लगाना चाहिए। सामान्यतः त्रिपुंड सफेद चंदन का तीन सीधी लकीरें समानांतर ये त्रिपुंड है और विशेष दशाओं में आप इसके बीच में लाल रंग का गोल सा चंदन लगा सकते हैं। अदरवाइज जो तीन रेखाएं खींची जा रही हैं त्रिपुंड के माध्यम से वही आपके लिए बहुत हैं।
ध्यान या मंत्र जप करने के लिए त्रिपुंड लगाते हैं, अगर आप आप भगवान शिव का ध्यान करना चाहते हैं या भगवान शिव के मंत्रों का जप करते हैं और उसके लिए अगर आप त्रिपुंड लगाते हैं तो इसके परिणाम आपके लिए बेहद अच्छे होंगे। तो जो कोई शिव का भक्त है वो त्रिपुंड लगा सकता है। और त्रिपुंड लगाने का मतलब है कि आपके ऊपर इस बात की स्टैंपिंग हो गई है कि आप शिव के भक्त हैं, इसलिए अपने गुरु की, अपने ईश्वर की महिमा को बचाए रखने के लिए अगर आप त्रिपुंड लगाते हैं तो जीवन में ईमानदार बनिए। अंतिम चीज है भस्म। भस्म की महिमा क्या है? भगवान शिव के शरीर पर भस्म रहता है, भस्मांगकाराय कहते हैं ना उनको, उनके शरीर पर भस्म लगा रहता है। तो भस्म की महिमा क्या है? देखिए, भगवान शिव इस दुनिया के सारे आकर्षण से मुक्त हैं। रावण को लंका दे दिया, लेकिन खुद लंका में नहीं रहे, खुद रहते हैं कैलाश पर्वत पर या स्मशान में निवास करते हैं। तो भगवान शिव इस दुनिया के आकर्षण से मुक्त हैं, उनके लिए ये दुनिया मोह माया सब कुछ एक राख से ज्यादा कुछ नहीं है। और हम सब जानते हैं कि एक दिन हम सबको भस्म हो जाना है, हम सबको राख में बदल जाना है। तो भगवान शिव के लिए ये दुनिया, ये मोह माया, ये राख से ज्यादा कुछ भी नहीं है। सब कुछ एक दिन भस्मीभूत होकर के समाप्त हो जाएगा। भस्म इसी बात का प्रतीक है कि देखो, दुनिया में जितना वैभव है, जितनी संपत्ति है, जितना धन है, ये सब रहेगा नहीं, ये सब एक दिन भस्म हो जाएगा। इस बात की सूचना इसमें दी जाती है जब भगवान शिव शरीर पर भस्म लगाते हैं तब। शिव जी का जो भस्म है, इससे भगवान शिव का अभिषेक भी होता है। भगवान शिव का भस्माभिषेक होता है खासतौर से उज्जैन में, और इस भस्माभिषेक को कराने से वैराग्य की और ज्ञान की प्राप्ति होती है। घर में धूप बत्ती की राख से या ताजे कंडे की राख से भगवान शिव का अभिषेक कर सकते हैं, लेकिन जहां तक कहा जाता है कि महिलाओं को भस्म से भगवान शिव का अभिषेक नहीं करना चाहिए, लेकिन अगर कोई भस्म अभिषेक कर रहा है तो आप उसे देख सकती हैं और भगवान शिव को प्रणाम करके उनका आशीर्वाद भी ले सकती हैं। तो भगवान शिव के पांच प्रतीक हैं और ये पांचों प्रतीक अपने आप में बेहद अनूठे हैं, बेहद महत्वपूर्ण हैं और हर प्रतीक का एक अर्थ है, इस बात को समझिए। तो आज के लिए महाभाग्य में बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, लेकिन देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए तेज। नमस्कार।